तो अगर आपको तीस हजार बजट में बहुत ही बढ़िया smart TV चाहिए, 4K smart TV चाहिए, अच्छा ब्रांड का भी हो, तो आपके दिमाग में दो smart TV जरूर आ रहा होगा, LG UR7500 या फिर Samsung Crystal Vision 4K। दोनों ही दोस्तों बहुत ही बेहतरीन smart TV है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। लेकिन अगर इन दोनों में से किसी एक को पिक करना हो तो किसे करेंगे, इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो करेंगे कंपैरिजन इन दोनों टीवी का, एंड में देखेंगे कौन सा वाला सबसे बेहतरीन है। तो सबसे पहले इसके design के बारे में बात करें तो दोस्तों दोनों का design अच्छा है, दोनों में आपको बेजल लेस design देखने को मिल जाता है। बॉडी दोस्तों प्लास्टिक का ही दिया गया है, तो बिल्ड क्वालिटी मेरे हिसाब से ठीक ठाक ही है दोस्तों दोनों ही का। लेकिन अगर बेजल्स के बारे में सिर्फ बात करें तो पतला बेजल थोड़ा ज्यादा देखने को मिलेगा LG में as compare to Samsung Crystal Vision 4K। तो लुक्स के बारे में कोई ज्यादा नहीं दोस्तों, दोनों का ही लुक्स अच्छा मैं कहूंगा। तो अभी मेन चीज दोस्तों डिस्प्ले के बारे में बात करें तो यहाँ पे LG UR7500 में आपको मिलता है IPS panel with delayed backlighting, वहीं दूसरी तरफ samsung में आपको मिलता है VA panel with delayed backlighting. दोस्तों दोनों का पैनल अलग अलग है तो पिक्चर क्वालिटी में थोड़ा बहुत डिफरेंस डेफिनेटली आने वाला है दोस्तों। अगर हम कलर ब्राइटनेस कंट्रास्ट रेशियो के बारे में बात करें तो ओवरऑल दोस्तों आपको LG में थोड़ा अच्छा पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू samsung। दोनों का ही अच्छा है दोस्तों, कलर कॉम्बिनेशन कंट्रास्ट रेशियो सब कुछ अच्छा दिया गया है। लेकिन LG का जो प्रोसेसर है अल्फा 5 AI 4K processor, जो कि पिक्चर क्वालिटी को और थोड़ा बेहतर बना देता है। samsung में भी दोस्तों आपको samsung Crystal 4K देखने को मिलेगा प्रोसेसर, लेकिन ओवरऑल अगर पिक्चर क्वालिटी देखें तो यहाँ पे LG में आपको थोड़ा ज्यादा अच्छा कलर कंट्रास्ट रेशियो का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। हाँ, यहाँ पे LG में IPS है तो आपको वाइड एंगल व्यू अच्छा देखने को मिलेगा, VA में इतना ज्यादा वाइड एंगल नहीं मिलेगा। VA में आपको अच्छा ब्लैक देखने को मिलेगा जो कि IPS में उतना ज्यादा नहीं मिलेगा। तो इसके अलावा आपको इन दोनों में दोस्तों डॉल्बी विजन नहीं मिलता है, ये थोड़ा ड्रॉबैक है दोस्तों। लेकिन उसके अलावा HDR10 plus, HLG सब कुछ इन दोनों में देखने को मिल जाता है और MEMC भी दिया गया है। और आगे बढ़ने से पहले मैं इसका प्राइस बता देता हूं दोस्तों। प्राइस हालांकि मैं लास्ट में बताता हूं, लेकिन अभी बता देता हूं। इन दोनों का प्राइस दोस्तों 28,900 रुपीज है दोस्तों, पचास सौ रुपए का इधर उधर है। लेकिन इन दोनों में एक चीज का आपको बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा, जो कि टीवी का डिफरेंस नहीं है दोस्तों, रिमोट का डिफरेंस है। LG में वही पुराने स्टाइल का IR रिमोट दिया गया है, स्मार्ट रिमोट आप उसे नहीं बोलेंगे। हालांकि इसमें नेटफ्लिक्स वगैरह का हॉटकीज दिया गया है, वॉइस कंट्रोल नहीं है दोस्तों, ब्लूटूथ रिमोट नहीं है, आपको टीवी की तरफ ही रखकर बटन दबाने पड़ेंगे, जो कि अभी तो नहीं होता है दोस्तों। सभी रिमोट ब्लूटूथ रिमोट होता है, वॉइस असिस्टेंट का बटन होता है, तो सर्च करना बहुत ही ज्यादा ईजी हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों samsung में स्मार्ट रिमोट दिया गया है दोस्तों, ब्लूटूथ रिमोट है, गूगल वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट भी दिया गया है। साथ ही साथ इसमें आप बैटरी नहीं डालेंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको USB टाइप सी से चार्जिंग करने का फैसिलिटी दिया गया है, साथ ही साथ आपको सोलर पैनल भी मिल जाता है, आप इसे सोलर से भी चार्ज कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया चीज दिया गया है दोस्तों। आप बोलोगे कि ये छोटा सा डिफरेंस है रिमोट का, लेकिन नहीं दोस्तों, आप जब सर्च करेंगे, जब नॉर्मली यूज करेंगे ना, तो रिमोट में सर्च करना बहुत ही दिक्कत होगा दोस्तों, अगर वॉइस असिस्टेंट आपको नहीं मिले तो। तो ये बहुत ही बड़ा डिफरेंस है ये दोनों टीवी के बीच में। और उसके अलावा दोनों में से किसी में भी आपको एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं मिलेगा दोस्तों। LG में आपको वेब ओएस देखने को मिलेगा, samsung में टाइजन ओएस। दोनों में आपको जो ऑडियो आउटपुट देखने को मिलेगा वो 20 वाट का है दोस्तों। दो डाउन फायरिंग स्पीकर दिया गया है दोनों में, तो ऑडियो क्वालिटी ओवरऑल आपको डिसेंट ही देखने को मिलेगा। इतना ज़्यादा लाउड नहीं है दोस्तों, लेकिन ऑडियो को क्वालिटी आपको अच्छा देखने को मिलेगा दोनों में, LG में और samsung में। अगर आप बड़े हॉल में लगाते हैं टीवी को, ज़्यादा साउंड चाहिए तो आपको एडिशनल साउंड बार की जरूरत तो होगी ही। और उसके अलावा दोनों में आपको थ्री HDMI पोर्ट मिल जाता है, USB पोर्ट LG में दो दिया गया है दोस्तों, यहाँ पे samsung में एक दिया गया है। तो ओवरऑल सब कुछ अच्छा दिया गया है दोनों ही टीवी में। दोनों टीवी में किसी को मैं बुरा नहीं बोलूंगा दोस्तों, अपने प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया है। दोनों में आपको जो पिक्चर क्वालिटी का डिफरेंस है वो LG में थोड़ा ज़्यादा बेहतर आपको नजर आएगा, लेकिन अगर आप साइड बाय साइड रखें तो, नहीं तो अगर आप अलग अलग देख रहे हैं तो इतना ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं होने वाला है। लेकिन रिमोट का डिफरेंस है दोस्तों, आपको LG का ये नॉर्मल रिमोट में यूज़ करना बहुत ही हेक्टिक हो जाएगा दोस्तों। तो मेरे हिसाब से अगर आप LG का स्मार्ट रिमोट एक्स्ट्रा खरीद पाए तो आपके लिए बेहतर होगा, अगर आप LG की तरफ जाते हो तो, नहीं तो samsung भी अच्छा ऑप्शन है। दोनों के अगर टीवी को कंपेयर करें, पिक्चर क्वालिटी को कंपेयर करें, डेफिनेटली आपके लिए LG लेना बहुत ही बेहतरीन होगा अगर आपको रिमोट में कोई प्रॉब्लम नहीं हो तो। तो यही था कंक्लूजन। उसके हिसाब से आप तो स्मार्ट लोग हो ही, आप चूज कर लोगे आपके लिए कौन सा टीवी बेहतर है। तो इतना ही था इस वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक TECHFIN को SUBSCRIBE नहीं किया तो दोस्तों प्लीज कीजिए और हमारे फैमिली में जुड़ जाइए। सो मिलते हैं TECHFIN के और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, बाय बाय।